दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं 18 नवंबर को बॉलिवुट की फिर एक बार मोस्ट आवेटिट फिल्म देखने को मिली जिसका नाम है द्रिश्यम 2 जिसके फर्स पार्ट को भी दर्शकों ने काफी जादा पसंद किया था और इसमें हमें इस बार अजे देवगन के साथ अजे आप जानते होंगे अज़के आज के अमारी इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं किस अभीनिटा की अक्टिंग को दर्शकों ने सबसे जादा पसंद किया है अगर जानना चाहते हैं आप भी तो जुड़े रहे हमाय साथ वीडियो के अंत तक पर उससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूले सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवूड के तैलेंटेर अभिनेता अजय देवगन की जिन्होंने दृष्यम के फर्स्ट पार्ट में ही काफी जबदस्ट आक्टिंग की थी तो वहीं इन्होंने इसके सेकंड पार्ट में तो दर्शकों को अपना पूरी तरह से दिवाना ही बना लिया है क्योंकि इनकी आक्टिंग इतनी ज़ादा सबदस्ट है कि दर्शक इनकी आक्टिंग की तारीफे करते नहीं धक रहे है जहाना तो फिल्म में इनकी ओवर एक्टिंग देखने को मिली है और ना ही इन्होंने फालतु का मैलो ड्रामा किया है बलकि अजे देवगन ने सिर्फ और सिर्फ अपनी एक्टिंग पर इतना ज्यादा फोकस किया है कि सभी इनकी एक्टिंग को देखकर हैरान हो गए है इतने सालों बाद भी अजे देवगन इतनी खुबसूती से अपने आग को परदे पर उतार रही है और जिस तरह कि उमेई द्रिश्यम 2 से थी उससे कही जादा दर्शकों को देखने को मिला अब बात करें बॉलिवुड के हैंडसम अभीनेता अक्षे खन्ना के जिन्होंने बॉल क्योंकि सीरियल में महज 25 मिनट में इन्होंने दर्शकों को अपना धिवाना बना दिया और जिस तरह इन्होंने अपनी आखों से ही दुश्मनों को डराया है वो वागी काविले तारीफ है जहां सब कह रही है कि अक्षे खन्ना को तो एक्टिंग की क्लासिस देनी चाहिए लेकिन अगर बात करें कि दर्शकों को किस अभिनेता की अक्टिंग सबसे ज़ादा पसंद आई तो वो कोई और नहीं बलकि अक्षे खन्ना ही है जिन्होंने 25 मिनट मिस्टेक जिन्होंने महस 25 मिनट की अक्टिंग में खुद को साबित कर दिखाया वेल दोस्तों आपको इ में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड से जुड़ी ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब करना ना भूले